हेलो दोस्तो दा अल्टिमेट स्पोर्ट्स में आपका स्वागत है तो दोस्तो पीएसल यानि पाकिस्तान सूपर लीग का काउंडाउन स्टार्ट हो गया है 14 फेबरिरी से लेके 17 मार्च तक चलने वाली पीएसल के लिए सारी टीम्स ने अपने अपने रिटेंड और रिलीज प्लियर एनाूंस कर दिये है तो दोस्तो आईए देखते है कि किस टीम ने किसको रिटेंड किया है और किसको रिलीज किया है दोस्तो सबसे पहले बात करते हैं इसलामाबाद यूनाइटेड की इसलामाबाद यूनाइटेड ने रिटेन किया है शादाप खान, फहीम अश्रफ, आसिफ अली, लिूक रॉंकी, हुसान तलत, एहमद बट, रिजवान हुसान और मुसा खान को रिटेन किया है और दोस्तो इन्होंने रिलीस किया है इंगलेंड के अलेक्स हेल्स, कैमरोन डेलपोर्ट, चैट्विट वॉल्टन, इयन बेल, मुहमद शमी, नसीर नवाज, फिलिप सॉल्ट, रमन रईस, साहिब जादा फरहान, सामित पतेल, वकास मक्सूद, वेन पार्णेल और जफर गोह और इस समय सबसे बहतरीन बैट्समेन, मुहमद आमिर, बहतरीन गेनबास, इमाद वसीम, इफ्तिकार एहमद, आमिर यमीन, उसामा मीर और उमेर खान को रिटेन किया है और इन्होंने रिलीस किया है, एरन समर्स, अबरार एहमद, अली इमरान, ओवेश जिया, बेन डंग, कॉलिन इंग्रम, कॉलिन मुन्रो, जाहिद अली, लियाम लिविंग स्टोन, मुहमद रिजवान, रवी बोपारा, सिकंदर रजा, सोहेल खान और उस्मान शिनवारी को रिलीस कर दिया है इन लोगोंने, अब बात करतें दोस्तों लाहोर कलंदस की, तो दोस्तों इन्होंने रिटेन किया है, फकर जमान, मुहमद हफीज, डेविड वीजी, शाहिद शाह अफरीदी, उस्मान शिनवारी, सोहेल अक्तर, हारिस रॉफ और सलमान बट को इन्होंने रिटेन किया है, और रिलीस की बात करें, तो एबीडी विलर्स को रिलीस किया है, क्योंकि एबीडी विलर्स 2020 में अवेलेबल ही नहीं है, आगा सलमान, एजास चीमा, एंटॉन डेफ, एंटॉन डेफ चीज, असेला गुनरतने, ब्रेंडन टेलर, कार्लोस ब्रेतविट, को पुरी एंडरसन भी 2020 में अवेलेबल नहीं है, गोहर अली, हारदस विल्जियोन, हारिस सोहिल, हसन खान, मोहमत इमरान, राहत अली, रिक्की वेसल्स, राइंटन डशकाटे भी अवेलेबल नहीं है, साद अली, संदीप लमीचने, उमेर मसूद और यासिर शा को इन्होंने जो सबसे बहतेरीन पाकिस्तानी प्लियर है, जेम्स विंस, जुनायत खान, शान मसूद, अली शाफिक और मोहमत इल्यास को इन्होंने रिटेन किया है, इन्होंने रिलीस कर दिया है, आंद्रे रसल, जो की 2020 में अवेलेबल नहीं है, पीसल में, क्रिस ग्रीन, डैन हम्मद आजम, जो डेनली, जॉनसन चार्ल्स, लॉरी इवन्स, मुहमत इर्फान खान, मुहमत अब्बास, मुहमत जुनायत, निकोलस पूरन, नुमान अली, कैस एहमद, शाकिल अंसर, शोयम मलिक, स्टीव स्मिर्पी अवेलिबल नहीं है, टॉम मूर्स और उमर सिदीक अब बात करते हैं पिशावर जलमी की, तो इन्होंने रिटेन किया है वहाब रियास को, हसन अली, कीरन पोलाट, कामरान अक्मल, डैरन सैमी, इमाम उलहक और दोस्तों उमर अमीन को इन्होंने रिलीस किया है अंड्रे फ्लेचर, क्रिस जॉर्डन, डेविड मलान, इप्तसम शेक, जमाल अनवर, खालिद उस्मान, लेंडल सेमन्स, लियाम डॉसन, मिजवा उलहक भी अवेलेबल नहीं है 2020 में, नभी गुल, समीन गुल, समी उल्ला, शोयब मक्सूद, तिमल मिल, टैमल मिल, उमेद असीफ, वकार सलामखील और वेन मैटसन, अगर हम कोटा ग्लाडियेटर्स की बात करें तो इन्होंने रिटेन किया है, सरफराज एहमद, मौहमद नवाज, शेन वाटसन, एहमद शहजाद, उमर अकमल, मौहमद हसनैन, नजीम शाह और एहसान अली को फवाद एहमद, गुलाम मुदसर, हैरी गर्णी, जलान खान, मैक्स वालर, मौहमद अजगर, मौहमद आजम खान, मौहमद इर्फान, जूनियर राइली रूसो, साउच शकील और स्वेल तनवीर को इन्होंने रिलीस किया है, तो दोस्तो ये था PSL में किस टीम ने किसको र गर्णी, जन्होंने रिली था